हेलो गाइस तो फिर Marvel की मूवीज और सीरीज के बिना अपनी लाइफ एकदम सुनी सुनी हो गई थी, लेकिन Marvel ने अपने चंदा मामा को ला दिया है मतलब Moonknight की सीरीज शुरू हो चुकी है और आज हम उसके पहले एपिसोड का Breakdown करने वाले हैं। इसीलिए बिना अपने अंदर की मल्टीपल पर्सनैलिटीज को जगाए चलिए शुरू करते हैं।
तो इस एपिसोड की शुरुआत होती है विलन के साथ, वरना इस सीरीज के अलावा सभी सीरीज में तीन चार एपिसोड तक तो ढूंढना पड़ता है कि भाई मेन कांड करने वाला आदमी है कौन, मतलब विलन है कौन। फिर इसके बाद में वो ग्लास में पानी या उसके जैसा लिक्विड को डालता है और उसे पी लेता है और उसी ग्लास को रुमाल में फोड़ता है और उसके जो कांच के टुकड़े होते हैं उसे अपने जूतों में डालकर निकल लेता है। अब इसी सेम स्ट्रेटजी को बिली बॉब थॉर्नटन ने मूवी सिबलिंग्स में यूज किया था, वो भी असल जिंदगी में, क्योंकि उन्हें अपने कैरेक्टर को थोड़ा लंगड़ा दिखाना था, तो उन्होंने अपने सैंडल में कांच के टुकड़े डाले ताकि उन्हें चलने में एक थोड़ा सा लंगड़े वाला लुक मिले। उसी तरह का कुछ अपने ये भाई साहब दिखाना चाहते हैं कि मैं वो लंगड़े हैं। इसके बाद हमें Marvel का एक क्लासिक लोगो दिखना मिलता है और ऑस्कर आइसर, जिसका कैरेक्टर मार्क स्पेक्टर होना चाहिए था, वो नहीं बल्कि स्टीवन ग्रांट है और उसकी नींद खुलती है और उसने अपने पैरों को बांध के रखा है। इसके बाद में हमें पता चलता है कि स्टीवन ग्रांट तो बिल्कुल ही फट्टू किस्म का आदमी है। इसने अपने बेड के पास में रेत बिछाई हुई है क्योंकि उसके आसपास में कोई आए तो उसको उसके बारे में पता चले। बहुत ही विचित्र लग रहा है ना, लेकिन मैं समझाएगा आपको। कॉमिक्स में मार्क स्पेक्टर Moonknight तो बनता ही है और उसे मल्टीपल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होता है, जो उसकी एक पर्सनैलिटी स्टीवन ग्रांट भी होती है। पर कॉमिक्स में जो स्टीवन ग्रांट होता है वो बहुत ही अलग किस्म का होता है। इस सीरीज वाले स्टीवन ग्रांट से तो बिल्कुल ही अलग। जितना इस सीरीज वाला स्टीवन ग्रांट फट्टू है, उतना ही कॉमिक वाला स्टीवन ग्रांट बिल्कुल अपने टोनी स्टार्क के माफिक होता है, प्ले बॉय, बिलियनर और बिजनेसमैन टाइप का। और उसने स्पेक्टर कॉप नाम की एक कंपनी खोली होती है अपने इलीगल पैसों से, जो उसने सुपारी वगैरह लेके मारधाड़ करके कमाए होते हैं। पर इस शो में जो स्टीवन ग्रांट है वो बहुत ही फट्टू किस्म का है। इसके बाद में स्टीवन ग्रांट बस में धक्के खाते हुए म्यूजियम पहुंचता है। वहां उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है। फिर उस वो लड़की को वो ज्ञान पेलना शुरू कर देता है द एनियड के बारे में, जो ग्रुप नाइन इजिप्शियन डिएटीज का है। डिएटीज मतलब गॉड होते हैं, और उन्हीं नाइन गॉड में से एक गॉड हमारे इस एपिसोड के लिए और इस पूरी सीरीज के लिए ही इंपॉर्टेंट है। स्टीवन उस लड़की को बताता है कि इजिप्शियन माइथोलॉजी के हिसाब से इंसान का हार्ट उसकी डेथ के बाद में भी उसके काम आता है। उसके स्कोर को उसी के बेस पर जज किया जाता है। अगर वो उस जजमेंट में फेल हो जाता है तो वो हेवन नहीं पहुंच पाता। फिर वो लड़की कहते हैं कि मार्क अगर हेवन नहीं पहुंच पाया तो उसे कैसा लगा। फिर उसके बाद में मार्क उससे कहता है कि भाई वो मरा ही कहाँ है। एंड I personally feel कि इस डायलॉग में डीप मीनिंग है, क्योंकि कॉमिक्स बुक में मार्क स्पेक्टर को उसकी सारी पावर्स खोंशु जो इजिप्शियन गॉड है उससे मिलती है, जो एकदम जब वो मौत के एकदम कगार पे होता है। पर खोंशु मून गॉड का कहना होता है कि मार्क उस टाइम पर मर चुका था और उसने उसे जिंदा वापस किया है। उसी चीज को लेकर ये रेफरेंस हो सकता है। इसके बाद में हमें स्टीवन ग्रांट की लाइफ के बारे में पता चलता है कि लोग उसके नाम बार-बार भूलते रहते हैं, क्योंकि वो खुद अपना नाम याद नहीं रख पाता तो लोग क्या उसके नाम को घंटा याद रखेंगे। उसके पास में एक डेट होती है जिसके बारे में उसे खुद ही पता नहीं होता। शायद हो सकता है कि मार्क ने उससे पूछा हो स्टीवन के बिहाफ पर, इसीलिए उसे खुद ही नहीं पता, जिस वजह से वो दो दिन लेट पहुंचता है उस डेट पर। उस इसके बाद में हमें मार्क के कुछ रिफ्लेक्शन वाले शॉट्स दिखते हैं जो उसके मल्टीपल पर्सनैलिटीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। इनफैक्ट इस पूरे एपिसोड में ही रिफ्लेक्शन को बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से यूज़ किया गया है।
घर पहुँचने के बाद में स्टीवन उसी के डेली रूटीन को फॉलो करता है। उसके बाद में वो उसे नींद ना आए इसके लिए कोशिश करता रहता है, क्योंकि वो सो गया तो उसे अपने आप पर भरोसा नहीं कि वो नींद में क्या कर बैठे, इसलिए वो कुछ इजिप्शियन गॉड के बारे में पढ़ने लगता है। उन इजिप्शियन गॉड के बारे में पढ़ते समय उसे एक बात ध्यान में आती है कि यहाँ पर एक गॉड का बार बार कहीं पर भी मेंशन नहीं किया गया है जहाँ पर उसका मेंशन होना चाहिए था, पर अपन लोग उसके बारे में मेंशन करेगा थोड़ी देर में। आगे वाला सीन बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। वो जब नींद में से उठता है तो वो पड़ा होता है पहाड़ों में, वादियों में, भगवान जाने कहाँ पर पड़ा होता है। वो उठने के बाद में उसकी जॉब पूरी तरह से टूटी हुई होती है। ये यूरोप का ही छोटा सा टाउन होता है जहाँ पर स्टीवन का पूरा तरह से जबड़ा थोड़ी तरह से हिल चुका है। वो अपने हिले हुए जबड़े को ठीक करता है और कुछ लोग उस पर गोलियां चलाते हैं। वो जैसे तैसे असेंबली टाइप की जगह पर पहुंचता है और पूरा टाइम उसके दिमाग में एक ही आवाज़ गूंजती रहती है जो प्रोबेबली खॉन्शु की है। इस पूरे सीन में इस बात का रियलाइज, रियलाइजेशन होता है कि आर्थर हैरो, जिसे हमने स्टार्टिंग में देखा था, वो कोई छोटा मोटा बंदा नहीं है। वो फुल्ली आर्म्ड बॉडीगार्ड के साथ में घूमता है और कुछ लोग जो उसे फॉलो करते हैं वो उन लोगों को जज करता है। तो इस पूरे सीन को देखकर आप कंफ्यूज हो चुके होंगे, तो मैं आपको ये सीन अच्छे से समझाता हूँ कॉमिक बुक्स और इजिप्शियन माइथोलॉजी की इंफॉर्मेशन को यूज़ करके। तो इसी सेम एपिसोड में आर्थर हैरो और मार्क की जब आपस में बात होती है तो वो अवतार की बात करते हैं, जिसमें थोड़ा बहुत ईस्टर एग्स ड्रॉप करते हैं हमारे ब्लू लोगों की फिल्म वाले एनीम के बारे में जो लास्ट ईयर आने वाली। पर मेरे ख्याल से इस सीन का मीनिंग थोड़ा सा डीप है। जिस तरह मार्क स्पेक्टर खॉन्शु का एक अवतार है, उसी तरह आर्थर हैरो एमेट का अवतार है। हिजाब। अब एमेट इस पूरे एपिसोड में एक दो बार मेंशन किया गया है, बट I feel यहीं पर इस पूरे सीजन को मेन विलन है। जैसे डोरमामो dr strange का मेन विलन था और काइसिलियस उसके लिए काम करता था, वैसे ही यहाँ पर आर्थर हैरो एमिट के लिए काम करता है। जैसे कि मैंने पहले कहा था, जो एनियड है नाइन गॉड्स का ग्रुप, जिनके ग्रुप में एक गॉड की बात कभी नहीं की जाती, वो गॉड एमिट है। इसे इजिप्शियन माइथोलॉजी में एक डीमनस या एक ऐसी गॉडेस माना जाता है जो डेवियर ऑफ डेड थी।
अब इजिप्शियन माइथोलॉजी में जो अनुबिस है, गॉड ऑफ डेथ, जो हर किसी के मरने के बाद में उसे जज करता है और जजमेंट पास करने के लिए वो तराजू के एक तरफ मरने वाले का हार्ट रखता है और दूसरी तरफ ऑस्ट्रिच का फेदर रखता है। अगर उस मरने वाले का हार्ट प्योर हो तो तराजू फेदर की तरफ झुकेगा और उसकी सोल हेवन चली जाएगी, और अगर मरने वाले का हार्ट प्योर नहीं होगा तो वो तराजू आदमी के हार्ट की तरफ झुकेगा और वो अपनी सोल को खो देगा। तो ऐसा ही तो इस प्रोसेस को पूरी करने के लिए एमिट आती है, जो इंसान के हार्ट को, जिस इंसान का हार्ट प्योर ना हो उसे एमिट खा जाती है और उसकी सोल रेस्टलेस हो जाती है, जो अंडरवर्ल्ड में खो जाती है। अब माफिया लोगों का अंडरवर्ल्ड मत समझना, अंडरवर्ल्ड मतलब अपने हिंदी भाषा में पाताल लोक, जिसे इजिप्शियन माइथोलॉजी में सेकेंड डेथ भी कहते हैं। आर्थर हैरो उसी चौराहे पर खड़े होकर यही काम करता है जो एमिट करती थी।
मतलब लोगों के सोल को जज करना और हार्ट के बेस पर से जज करना। इसीलिए
और आर्थर हैरो उस चौराहे पर खड़ा होकर यही काम कर रहा था जो एमिट करती थी, मतलब लोगों की सोल को जज करना उनके हार्ट के बेस पर। इसके ही बारे में स्टीवन शुरुआत में उस लड़की को बता रहा होता है। इस एमिट को आर्थर हैरो द्वारा दिखाया गया है इसी एपिसोड में। पर कॉमिक में आर्थर हैरो बिल्कुल ही अलग होता है। वो भी Moonknight का विलन ही होता है, बस वो एक सर्जन होता है जो इलीगली ह्यूमन बींग्स पर रिसर्च कर रहा होता है। Moonknight जाकर उसे रोक लेता है। आर्थर हैरो आगे के सीन में आर्थर हैरो के आदमियों को देखकर स्टीवन ग्रांट भागने लगता है। वो लोग उसके पीछे गोलियां चलाते हैं जो स्टीवन ग्रांट को एकदम, जब स्टीवन ग्रांट पूरी तरह से फंस चुका होता है तब मार्क स्पेक्टर आकर उसकी बॉडी को टेक ओवर कर लेता है और उन सारे गुंडों को धो डालता है और फिर से बॉडी स्टीवन ग्रांट वाली पर्सनैलिटी के हाथ में देकर चला जाता है।
अब एक डाउनग्रेड बात करना चाहूँगा। इस पूरे एपिसोड की जो सीजीआई थी बहुत ही लो लेवल की थी। इस तरह की सीजीआई अपने Marvel की मूवीज़ और सीरीज़ के एक्सेप्ट नहीं करते। तो चलो सीजीआई को मारो गोली। तो इस पूरे एपिसोड समझ में ये आता है कि आर्थर हैरो ये एमिट का अवतार है और अपना मार्क स्पेक्टर खोंशु का अवतार है। मार्क स्पेक्टर आर्थर हैरो को रोकने के लिए ये स्कैरब हासिल करने गया था। तो ये स्कैरब क्या है, इसमें कौन सी पावर्स है, ये हमें आगे के एपिसोड में पता चल जाएगा। आर्थर की बातों से ये पता चलता है कि वो एमिट को फिर से जिंदा करना चाहता है। उसके बाद में स्टीवन की नींद खुलती है दो दिन के बाद में, तो उसकी डेट मिस हो जाती है और उसे पता चल ही जाता है कि भाई उसकी लाइफ में कुछ तो गड़बड़ है। फिर उसको क्लूज टैप करता हुआ वो अपने घर में थोड़ा सा ढूंढता है तो उसे चार्जर और एक मोटोरोला का फ़ोन मिलता है, जिसको ऑन करने के बाद में उसमें लाइला नाम से बहुत सारे कॉल्स आए होते हैं और बीच में एक कॉल आया होता है डुचैम नाम से। तो लाइला नाम का तो Marvel की कॉमिक्स में कोई नहीं है, पर Moonknight की कॉमिक्स में डुचैम नाम का एक बहुत ही पॉपुलर कैरेक्टर है जो बैटमैन का अल्फ्रेड जैसा कैरेक्टर होता है, जो Moonknight का बहुत ही अच्छा दोस्त होता है। फिर आगे आर्थर हैरो स्टीवन ग्रांट का पीछा करते हुए उसके म्यूजियम में पहुंच जाता है। स्टीवन को उसको देखकर पूरी तरह से फट जाती है क्योंकि उसे रियलाइज होता है कि जो कुछ उसने देखा वो सपना नहीं बल्कि रियल था। तो ये आर्थर हैरो तो एक लसन है और वो अपना गुंडागिरी का काम एकदम ऑनेस्टली करेगा। तो इसलिए हमें पता चलता है कि रात में इसने स्टीवन ग्रांट पर एक खतरनाक मॉन्स्टर छोड़ दिया है। तो अब इस मॉन्स्टर की आइडेंटिटी उन लोगों ने दिखाई नहीं, तो शायद वो उस मॉन्स्टर की आइडेंटिटी छुपाना चाहते थे या सीजीआई बहुत ही घटिया लेवल का था इसलिए दिखाया नहीं, वो पता नहीं। तो फिर आगे अपना स्टीवन ग्रांट भागता हुआ बाथरूम में घुस जाता है और उसको बाथरूम की मिरर में अपनी पर्सनैलिटी दिखाई देती है जो है मार्क स्पेक्टर। तो मार्क स्पेक्टर उसे कहता है कि भाई स्टेयरिंग मेरे हाथ में दे दे, मैं दोनों की जान बचा लेगा, मतलब वो खुद की भी जान बचाएगा और उसकी दूसरी पर्सनैलिटी स्टीवन ग्रांट की पर्सनैलिटी कितनी भी हो बॉडी तो एक ही है ना। तो फिर आगे स्टीवन ग्रांट उसकी बॉडी की गाड़ी का स्टीयरिंग मार्क स्पेक्टर के हाथ में दे देता है और आराम से शो देखने के लिए गायब हो जाता है। तो फिर मार्क स्पेक्टर Moonknight में ट्रांसफॉर्म होकर उसको धो डालता है। Moonknight का ट्रांसफॉर्मेशन तो एक नंबर था, पर मैं बहुत ही डिसअपॉइंट हूँ कि सालों ने फाइट नहीं दिखाई, बस वॉश बेसिन को उठाकर बाहर फेंक दिया। भाई थोड़ा एक्शन वैक्शन तो दिखा दो कि पूरे सीजीआई का पैसा घुसा दिया लोकी की सीरीज में।
तो फिर मॉरल ऑफ this episode की बात करें तो एकदम ही ऑसम एपिसोड था। अगर इसके astounding autonomous ultra pro max ultimating dominating हल्के सीजीआई को इग्नोर किया जाए तो। तो बाथरूम के फाइट को सीन को दिखाया क्यों नहीं भगवान जाने। और थोड़ी सी लीक्स मिली है कि इसके एपिसोड नंबर थ्री और फोर बहुत ही ऑसम लेवल के एपिसोड होने वाले मतलब ऐसा कह सकते हैं कि पूरी सीरीज में से सबसे बढ़िया एपिसोड एपिसोड नंबर थ्री ही होगा। बाकी तो मैं Moonknight के पहले एपिसोड से पूरी तरह से सेटिस्फाइड हूँ, मुझे बहुत ही अच्छा लगा ये एपिसोड। बस Marvel ने इसके सीजीआई को थोड़ा सा इंप्रूव कर देना चाहिए तो और मजा आएगा। सबसे बढ़िया एपिसोड एपिसोड नंबर थ्री ही होगा, इसलिए मैं एपिसोड टू से ज्यादा एपिसोड थ्री का इंतजार करने के लिए बेताब हूँ। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए be marvellous, signing off for the day.